प्रिय दर्शकों नमस्कार। मेरे प्रिय दर्शकों, Rishu Jyotish में आपका स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि सभी जानते हैं और हमारे ज्योतिष के ग्रंथों में लिखा है, जब भी कोई बालक, जब भी कोई प्राणी जन्म लेता है तो उसके साथ पूर्व जन्म के कर्मों का प्रभाव भी, फल भी जुड़ा होता है। वे कर्म स्वयं के भी हो सकते हैं, माता पिता के हो सकते हैं या अन्य पूर्वजों के हो सकते हैं। स्पष्ट बताया गया है कि ये पितृ ऋण है। पिता कर्ज लेता है तो पुत्र उसको भरता है। लाल किताब में तो यहाँ तक कहा गया है कि यदि कोई ग्रह शत्रु राशि में है तो वह अपना फल भी नहीं देता और भाव का फल भी खराब करता है। इसे पितृ ऋण कहा जाता है। साधारण भाषा में पितृदोष से सभी जानते हैं। दर्शकों, आमतौर पर हम पितृदोष सूर्य राहु, सूर्य शनि, ये पीड़ित, उनसे देख कहते हैं कि इस कुंडली में पितृदोष है, प्रेत छाप है। दर्शकों, वैदिक पाठशाला में यहाँ दक्षिणी उत्तर प्रयाग में ये सिखाया जाता है कि पितृदोष के चौंसठ कारण हैं। चौंसठ कारणों से कुंडली में पितृदोष आता है। जो हम आमतौर की भाषा में कहते हैं वो प्रेत बाधा, प्रेत दोष, अतृप्त आत्माएं हैं जो परेशान करती हैं, उनका दोष है। पितृ तो हमारे पितृयोनि में है। पितृ ऋण भी पितृदोष माना जाता है। दर्शकों, आज हम विचार करते हैं कि लगन कोई भी हो, यदि लगन कुंडली में गुरु पर शनि का प्रभाव है और शनि और गुरु में से कोई भी एक ग्रह नवम भाव से संबंध रखता है तो उस जातक को सांसारिक सुख अभाव बना रहता है। स्त्री सुख, संतान सुख, धन, वैभव, माता पिता, भाई बहन, कुटुंब आदि का सुख बहुत ही अल्प मात्रा में मिलता है। यदि गुरु शनि की युति नवम भाव में हो तो ऐसा जातक प्रबल संन्यासी बनता है। आइए हम गुरु पर शनि का प्रभाव और नवम भाव से संबंध कुंडली पर विचार करते हैं। दर्शकों, जातक का जन्म 5 मई 1981 को सुबह 5 बजे मेष लगन में जन्म हुआ। मेष लगन में सूर्य उच्च का है, लगन में मंगल है, शुक्र बुध है। बुध शुक्र मंगल तीनों अस्त हैं। द्वितीय भाव में वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च राशि का है, 2 डिग्री लेकर के बैठा हुआ, लेकिन सूर्य से अस्त है। इस प्रकार चंद्रमा बुध शुक्र मंगल चार ग्रह अस्त हैं। तृतीय भाव में मिथुन राशि, मिथुन राशि का स्वामी बुध अस्त। चतुर्थ भाव में कर्क राशि, कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा उच्च का होते हुए अस्त। पंचम भाव में मेष राशि, मेष पंचम भाव में सिंह राशि, सिंह राशि का स्वामी लगन में उच्च राशि का है। छठे भाव में कन्या राशि, गुरु पर शनि का प्रभाव है। गुरु 7 डिग्री है तो शनि 10 डिग्री लेकर के विराजमान है। सप्तम भाव में कोई ग्रह नहीं, अष्टम में कोई ग्रह, नवम में कोई ग्रह नहीं, दसम भाव में केतु 12 डिग्री लेकर के विराजमान है। एकादश भाव में कोई नहीं, द्वादश भाव में मीन राशि की रचना बनी, कोई ग्रह नहीं। दर्शकों, मेष लगन चल लगन होता है। ज्योतिष में ये कहा जाता है कि चल लगन में अगर कई बड़े ग्रह हों तो जातक सन्यासी भी हो सकता है, ऐसा कुछ विद्वानों का मानना है। छोड़ो, कोई बात नहीं। दर्शकों, इस कुंडली में बुध और शुक्र मंगल अस्त हैं, चंद्रमा अस्त हैं। शुक्र सप्तम भाव का स्वामी है, जैसे तैसे शादी तो हो गई। जातक की आयु अभी 41-42 साल है। शादी हो गई, 17-18 साल शादी को हो गए, कोई संतान नहीं मिली। जातक ने बताया एक दो बार गर्भपात की स्थिति बन चुकी, कुछ भी हुआ संतान सुख नहीं मिला। दर्शकों, पंचमेश उच्च का लगन में है, शिक्षा अच्छी रही, जातक की विचारधारा एक दार्शनिक बनी। भाग्य भाव का स्वामी गुरु छठे भाव में शनि से प्रभावित है, भाग्य भी साथ नहीं दिया। गुरु की पंचम दृष्टि दसम भाव पर नीच दृष्टि है, व्यवसाय भी नहीं। यह जातक आज के जमाने में एक 10-12 हजार की छोटी मोटी नौकरी करके गुजारा करता है, परिवार से अलग रहता है।
पूरा विवरण जब जातक से पूछा गया तो दर्शकों अभी ध्यान लगा के सुनो। जातक की एक बड़ी बहन, एक बड़ा भाई है। सबसे बड़ी बहन अपने ससुराल में अच्छे प्रकार से संतान सहित पुत्र संतान, स्त्री संतान दोनों है, सुखपूर्वक रह रही है। जातक दूसरे नंबर का है, शादी तो हुई पर संतान सुख, व्यवसाय सुख, कोई प्रतिष्ठा कुछ नहीं, परिवार का सुख नहीं, माता पिता का सुख नहीं, भाई बहन का सुख नहीं मिला। जातक से एक छोटा भाई विदेश में चला गया, शादी तो कर ली, अभी तक कोई संतान नहीं हुई है। जातक का एक छोटा भाई है, उसकी वो भी पिचासी का है, उसकी भी अभी तक शादी नहीं हुई। अब विचार कीजिए, एक माँ बाप के तीन पुत्र संतान, अभी तक कोई संतान नहीं, एक की शादी भी नहीं हुई, दो की शादी हुई तो भी कोई संतान नहीं। गहरा रहस्य है। हमने जातक से और पारिवारिक परिस्थिति जानने की कोशिश की, अवगत हुए हम इसकी घर की स्थिति से। जब जातक की आयु अभी इकतालीस बयालीस साल है तो अंदाजा कीजिए इसके माता पिता की आयु लगभग सत्तर वर्ष की होगी। जातक का कहना है कि इसके पिता की शादी के बाद ही इसकी दादी और इसकी माँ की एक मिनट नहीं बनी। इसकी माँ ने दादी का कोई सत्कार, अपनी सास का वो अनादर ही किया, कोई सत्कार नहीं किया। इसके पिता मातृभक्त हैं, अपनी माँ को खाना खूना अभी तक भी देते हैं। इसकी दादी अभी भी जिंदा है। जब इसकी दादी को उसकी बहू का सुख नहीं मिला, दर्शकों समझो, तो इसकी माँ को कैसे सुख मिलेगा? इसकी माँ ने तीन पुत्रों को जन्म दिया, किसी बहू का सुख नहीं मिला। इसकी दादी ने तो एक ही बेटा पैदा, पैदा हुआ, उसको, उसको भी सुख नहीं मिला। दर्शकों, हम एक सामाजिक प्राणी हैं। हमारे घर में बच्चों की किलकारियां, बहू बेटों की जो उपस्थिति रहती है, वो एक अलग ही सुंदर वातावरण बनता है। आप अंदाजा लगा सकते हैं इसका। आज हमारे समाज में काफ़ी स्त्रियां ऐसी हैं कि पुत्र की कामना तो करती हैं, लेकिन अपने सास ससुर की एक नज़र, एक तरफ नज़र भी देख के खुश नहीं है। भगवानों, ये तो सोचो, जिसके साथ तुम आई हो वो तुम्हारी सास का पुत्र है, वो तुम्हारे ससुर का पुत्र है। उसने भी तो अपने बेटे को जन्म दिया था।
कर्म का फल यहीं पर है। जैसा व्यवहार इसकी माँ ने अपनी सास के साथ किया, इसकी दादी को इसकी माँ का सुख नहीं मिला तो इसकी माँ को कैसे मिलेगा? कर्म का फल मिल रहा है। ये स्थिति है। दर्शकों, अब बात आती है उपाय की। हम सुनते हैं सत्तर साल की उम्र में भी भगवान ने संतान दे दी, वो एक दैविक चमत्कार है, किसी के बस की बात नहीं है। क्यों गणेश जी की आरती में बोला जाता है बांझन को पुत्र दे, वो तो सर्वपारा स्वापार भगवान हैं, उनकी इच्छा के बिना पत्ता नहीं हिलता। लेकिन साधारण तौर पर ज्योतिष में ये बताया जाता है कि जो दृढ़ योग है, मजबूत दृढ़, उसका कोई उपाय नहीं, बलि का बकरा बनना पड़ेगा। और अदृढ़ है उसका उपाय है और मिट जाता है। अदृढ़ मतलब अगर कोई हमारे घर, हमने किराएदार को मकान दे रखा है और उसका आचरण ठीक नहीं, हम उसको कह देते हैं भैया तुम मकान खाली कर दो, लेकिन कोई मकान मालिक ही हमारा पड़ोसी ऐसा है उसका व्यवहार अनुकूल नहीं है, तो हमको उसके साथ कंप्रोमाइज़ ही करना पड़ेगा, उसका व्यवहार हमको बर्दाश्त करना, बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। तो यही ज्योतिष में है। कुछ योग दृढ़ होते हैं, उनका बलि का बकरा सिर्फ अपने कर्म ही उसको धो सकते हैं, वो अलग बात है। जहाँ तक नारायण बलि श्राद्ध के साथ नागबलि करे, क्यों संतान के लिए नागबलि करने का प्रावधान ज्योतिष में है, तो हो सकता है प्रभु दे, लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि हमने जैसा बोया है वैसा काटना पड़ेगा। दर्शकों, छोटे से वीडियो में मैंने आपका मार्गदर्शन किया। आप ये समझ सकते हैं कि इस जातक के ऊपर क्या गुजर रही है, और हमको इस वीडियो से शिक्षा मिलती है कि हम अपने कर्मों की तरफ ध्यान दें। कर्म का फल सबको मिलता है और हमारे साथ में कर्म ही जाएंगे, बाकी सब यहीं रह जाएगा। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को भेजना, उनका भी मार्गदर्शन हो। और जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करना, ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगले वीडियो में हम इसके छोटे भाई की कुंडली को लेकर के विश्लेषण करेंगे। धन्यवाद।